Hard coded data तो काफ़ी यूज़ किया है, पर now time to deal with some dynamic data. और dynamic डेटा को यूज़ करने का सबसे पहला स्टेप है interpolation, जिसको यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। हमें बस ज़रूरत है एक प्रॉपर्टी की और उसको जस्ट बाइंड कर देना है अपने एचटीएमएल में। तो इस वीडियो का एक भी पार्ट मिस किए बिना इस वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें और अभी इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम है अनूप और आप देख रहे हैं ux trend. Welcome back. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि interpolation क्या होता है और उसके यूज़ केस, मतलब कि interpolation को हम कहाँ कहाँ और कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। अब interpolation का सिंपली मतलब है हमारे टेम्पलेट यानी कि एचटीएमएल फाइल में dynamic डेटा को डिस्प्ले करना। तो हम आ चुके हैं अपनी एप्लीकेशन में। अब हम सबसे पहले देखते हैं कि हम dynamic डेटा को कैसे डिस्प्ले कर सकते हैं। यहाँ मैं लिखता हूँ welcome ux trend. तो अब यहाँ पे जो welcome और ux trend लिखा है ये सब स्टैटिक है। अब अगर हमें यहाँ पे dynamic डेटा डिस्प्ले करना हो तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे interpolation. तो हम चलते हैं अपने कोड में और यहाँ पे हम एक प्रॉपर्टी बना लेते हैं नेम, और इसका टाइप होगा स्ट्रिंग, और इसमें हम लिख लेते हैं जॉन डीओ। अब हम क्या करते हैं, इस नेम की प्रॉपर्टी को कॉपी करते हैं और चलते हैं अपने एचटीएमएल में, और यहाँ पे जो ux trend है इसको अब ऐसे स्टैटिक नहीं लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे डबल कर्ली ब्रेसेस में और यहाँ पे नेम जो हमने प्रॉपर्टी बनाई है ये वाली। अब हम चेक करते हैं तो अब आपने देखा यहाँ पे आ रहा है जॉन डीओ, जो कि अब एक dynamic डेटा है जो कि आ रहा है हमारी टीएस फाइल से। अब हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं माइकल, तो अब यहाँ पे भी माइकल आ गया। तो इस टाइप से हम अपनी dynamic डेटा को डिस्प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास सिर्फ नेम की प्रॉपर्टी है। अगर हमारे पास कोई एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट होता है, जैसे मैं बना लेता हूँ एक ईएमपी, और इसमें प्रॉपर्टी होती नेम जो कि होता जॉन, और एक होती पोजीशन जो कि होती डेवलपर। तो इसको हम कैसे दिखाते? यहाँ पे पहले तो हम डबल कर्ली ब्रेसेस लगाते, उसके बाद यहाँ पे लिखते ये ईएमपी। अब ईएमपी में से हमें क्या चाहिए, नेम, तो हम लिखते ईएमपी डॉट नेम, और उसके बाद इसी को वापस कॉपी करते नीचे, और यहाँ पे जो पोजीशन है ये कॉपी करते और इसमें ईएमपी डॉट पोजीशन यहाँ पे ऐसे लिख लेते, तो हमें नेम भी मिल जाएगा और पोजीशन भी मिल जाएगी जो कि है जॉन और डेवलपर। अब हम चेक करते हैं तो अब आपने देखा यहाँ पे एम्प्लॉय का नेम और पोजीशन हमें दोनों मिल गई है। तो इस टाइप से हम अपने dynamic डेटा को डिस्प्ले कर सकते हैं।
अब इसका दूसरा यूज़ केस है स्ट्रिंग कॉन्केटिनेशन। इसमें हम क्या कर सकते हैं, हम किसी स्ट्रिंग को अपनी डायनेमिक वैल्यू के साथ कॉन्केटिनेट कर सकते हैं। तो वो हम कैसे करेंगे, हमें लगाना है डबल कर्ली ब्रेसेस और यहाँ पे एक स्ट्रिंग लगाना है। स्ट्रिंग सिंगल कोट पे हम लगा लेते हैं, हम लिखते हैं वेलकम या फिर माय नेम इज़, और उसके बाद हमें लगाना है प्लस, और अब हम लगाते हैं ये प्रॉपर्टी नेम। इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पेस्ट कर देते हैं। अब हम चेक करते हैं तो आपने देखा यहाँ पे आ गया my name is Michael. My name is string था और माइकल एक प्रॉपर्टी, तो हमने interpolation की हेल्प से इन दोनों को कॉन्केटिनेट कर दिया। अब आपने देखा यहाँ पे इज़ और माइकल में बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, तो अगर हमें यहाँ पे इसमें स्पेस देना है तो हमें इज़ के बाद स्पेस देना पड़ेगा और ये स्पेस स्ट्रिंग में ही देना है हमें, जो कि सिंगल कोट में हमारी स्ट्रिंग है। तो अब ये ठीक हो गया। तो अब इसका तीसरा यूज़ केस है कैलकुलेशंस, कि हम interpolation की हेल्प से कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लगाते हैं डबल कर्ली ब्रेसेस और इसके बीच में हम लिखते हैं फाइव प्लस फाइव। अब हम चेक करते हैं तो आपने देखा यहाँ पे आ गया टेन। दूसरा हम यहाँ पे लेते हैं फाइव मल्टीप्लाई फाइव, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव। इसी टाइप से फाइव माइनस टू, तो ये आ गया थ्री। तो दोस्तों कैलकुलेशन करने की ज़रूरत हमें कहाँ पड़ती है? जैसे कि हमारी एक ई कॉमर्स ऐप है, उसमें हमारे पास कई सारे प्रोडक्ट हैं, उसमें से एक प्रोडक्ट है हंड्रेड रुपीज़ का और किसी ने वो परचेज किए तीन प्रोडक्ट, तो हमें प्राइस और क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। वहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी कैलकुलेशंस की। अब जैसे मैं यहाँ पे एक प्रॉपर्टी बना लेता हूँ प्राइस और दूसरा क्वांटिटी, तो अब हम क्या करेंगे, लिख देते हैं प्राइस और यहाँ पे लिख देते हैं क्वांटिटी और बीच में मल्टीप्लाई का सिंबल लगा देते हैं जो कि होता है एस्ट्रिक्स। अब हम चेक करते हैं तो आपने देखा यहाँ पे आ गया थ्री हंड्रेड। तो इस टाइप से हम कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं। अब इसका चौथा यूज़ केस है कि हम जावास्क्रिप्ट के बिल्ट इन प्रॉपर्टी और मेथड भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो हम लगाते हैं डबल कर्ली ब्रेसेस और यहाँ पे प्रॉपर्टी लिखते हैं जो कि है नेम। अब इसके बाद हम लगाते हैं डॉट लेंथ। अब हम चेक करते हैं तो आपने देखा यहाँ पे लेंथ आ रही है सिक्स, जो कि हमारी नेम प्रॉपर्टी की लेंथ है। अब आप देखेंगे यहाँ पे माइकल में कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यही लेंथ यहाँ पे शो हो रही है जो कि है सिक्स। उसके बाद और भी कई सारे जावास्क्रिप्ट के मेथड हैं जैसे to upper case, slice, includes, तो यहाँ पे आ गया ट्रू। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ के, अब देखते हैं के इसमें इंक्लूडेड है या नहीं है, तो यहाँ पे आया फॉल्स क्योंकि के माइकल में इंक्लूडेड नहीं है। तो इस टाइप से हम बिल्ट इन जावास्क्रिप्ट प्रॉपर्टी और मेथड भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे जावास्क्रिप्ट बिल्ट इन मेथड हैं जिनमें से कुछ मैंने कॉपी करके रख रखे हैं आपको शो करने के लिए।
अब इसका पांचवा यूज़ केस है कि हम किसी मेथड को भी interpolation में यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम एक मेथड बना लेते हैं और मेथड क्या होगा, कैलकुलेट टोटल। मतलब आप इसको फंक्शन ही मान सकते हो। जावास्क्रिप्ट में इसके आगे फंक्शन लिखना पड़ता है, पर TypeScript में यहाँ पे इसको हम कहते हैं मेथड और इसके आगे फंक्शन नहीं लिखना पड़ता। अब हमें कैलकुलेट टोटल कैसे करना है, हमें क्या करना है, रिटर्न प्राइस मल्टीप्लाई क्वांटिटी। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये एरर दे रहा है, क्यों? क्योंकि हमें इससे पहले दिस लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये जितनी भी प्रॉपर्टी है इनको एक्सेस करने के लिए हमें दिस कीवर्ड लगाना पड़ता है। अब हम क्या करते हैं, इस कैलकुलेट टोटल को उठाते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। अब हम चेक करते हैं तो अब आपने देखा यहाँ पे आ रहा है 300। मैं इसको चेंज कर लेता हूँ, इसको 45 कर देता हूँ, तो अब यहाँ पे आ रहा है 135। और हम किस टाइप की कैलकुलेशन कर सकते हैं, जैसे हमें कोई टैक्स वगैरह कैलकुलेट करना हो, जैसे कि हम यहाँ लिखते हैं कैलकुलेट टैक्स। अब इस मेथड को हम कॉपी करते हैं, उसकी TypeScript फाइल में बना भी लेते हैं। अब मैं यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी बना लेता हूँ जो कि होगी टैक्स, और टैक्स हम मान लेते हैं कि हमारा 8.5% है, तो परसेंट हम लिख नहीं रहे हैं, हम इसको नंबर में रख रहे हैं। तो हम किसका टैक्स निकालते हैं, हम प्राइस पे कितना टैक्स है वो निकालते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे this dot price into this dot tax, और दोनों को एक ब्रैकेट में रखेंगे डिवाइड बाय 100, क्योंकि ये टैक्स है परसेंटेज में, और इसको हम कर देते हैं रिटर्न। अब हम चेक करते हैं तो अब आपने देखा यहाँ पे 3.825 ये टैक्स आ गया। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे 3.825 की जगह 3.8 ही चाहिए या फिर 3.82। तो ये कैसे करेंगे? अब इससे पहले वाले यूज़ केस में मैंने आपको कुछ जावास्क्रिप्ट के मेथड बताए थे ना, उसमें एक मेथड और होता है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं टू फिक्स्ड। तो हम ये टू फिक्स्ड यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम यहाँ पे लिख लेंगे डॉट टू फिक्स्ड और यहाँ पे हम डाल देंगे टू। तो आपने देखा यहाँ पे 3.83% टैक्स आ गया। हम अगर 1 डाल देंगे तो यहाँ पे आएगा 3.8। तो अब आपको इस वाले फोर्थ वाले यूज़ केस का भी यहाँ पे रियल यूज़ केस मिल गया। और दूसरा मैं एक और यूज़ केस इसमें इंक्लूड कर सकता हूँ जो कि है स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन वाला। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे प्लस और सिंगल कोट में परसेंट। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे टैक्स क्या आ रहा है 3.8%। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे इस वाले यूज़ केस में हमारे दो तीन यूज़ केस इंक्लूड हो गए। अब हमारा छठा यूज़ केस है टर्नरी कंडीशनल ऑपरेटर। अब दोस्तों आपने देखा होगा अगर कोई एम्प्लॉय मैनेजमेंट वाली ऐप है, उसमें अगर हम ऐड एम्प्लॉय करते हैं तो उसका जो फॉर्म है, उसका जो बटन है, उस पर आता है सबमिट या फिर ऐड एम्प्लॉय। और अगर हम किसी एम्प्लॉय को एडिट करते हैं तो नीचे बटन पे क्या आता है, अपडेट एम्प्लॉय। तो वो कैसे होता है, हम इसकी TypeScript फाइल में चलते हैं और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी बनाते हैं एडिट मोड, इसका टाइप रखते हैं बुलियन और इसको रखते हैं फॉल्स। अब हम क्या करते हैं, इस एडिट मोड को करते हैं कॉपी और यहाँ पे हम लगाते हैं एडिट मोड। अब हमें टर्नरी कंडीशनल ऑपरेटर में क्या करना है, इसके आगे लगाना है क्वेश्चन मार्क और उसके बाद हम सिंगल कोट में लिखते हैं अपडेट और इसके बाद हम कोलन देते हैं और सिंगल कोट में लिखते हैं ऐड। अब हम चेक करते हैं तो यहाँ पे आया ऐड। अब मान लीजिए ये एक बटन है और इसको हम कट करते हैं और इस बटन में डाल देते हैं। ये होना चाहिए बटन का टेक्स्ट। तो हम यहाँ ऐड के साथ लिख देते हैं एम्प्लॉय और ऐसे ही अपडेट एम्प्लॉय। तो अब आपने देखा यहाँ पे आ गया ऐड एम्प्लॉय। और ये क्यों आ गया? क्योंकि हमारा एडिट मोड फॉल्स है। जब एडिट मोड फॉल्स है तो हम ऐड कर रहे हैं। अब एडिट मोड अगर हमारा ट्रू होगा तो हम एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, अपडेट एम्प्लॉय। इसका मतलब हम एम्प्लॉय को अपडेट कर रहे हैं, एडिट कर रहे हैं। तो इस टाइप से हम interpolation में टर्नरी ऑपरेटर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे यूज़ केस हैं interpolation को यूज़ करने के, कि हम dynamic डेटा को डिस्प्ले कर सकते हैं, स्ट्रिंग कॉन्केटिनेट कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं, जावास्क्रिप्ट के बिल्ट इन मेथड यूज़ कर सकते हैं, किसी मेथड का रिजल्ट यहाँ शो कर सकते हैं, टर्नरी कंडीशनल ऑपरेटर्स में यूज़ कर सकते हैं। अब आती है आपके लिए एक बोनस टिप कि इसको आपको कहाँ कहाँ यूज़ नहीं करना। तो इन तीनों केस में ये interpolation बिल्कुल ठीक वर्क कर रहा है, पर हमें यहाँ पे interpolation को यूज़ नहीं करना, क्योंकि Angular में एक बेटर वे है इसको यूज़ करने के लिए, जो कि मैं आपको बताऊंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और आप ux Trendz को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, see you in next video.
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल ux Trendz को, ताकि मेरी नेक्स्ट टेक्नोलॉजी वीडियो का अपडेट आपको मिल सके।